Karnataka में इन दिनों एक गंभीर बीमारी ने लोगों के बीच दस्तक दी है, जिसकी वजह से इस बीमारी को लेकर लोगों में टेंशन काफ़ी बढ़ गया है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो बीमारी से उनचास लोग जद में आए थे, जबकि दो लोगों की जान भी जा चुकी है। क्या है बीमारी, क्या होते हैं लक्षण, चलिए बताते हैं। Covid के बाद Monkey Fever का खतरा मंडराने लगा है। आलम यह है कि लगातार इससे जुड़े मामले सामने आ रहे हैं। आपको बता दें, यह कोई नई बीमारी नहीं है। इसका पता पहली बार साल उन्नीस सौ सत्तावन में Karnataka के जंगलों से चला था। यह एक वायरल हेमरेजिक बुखार है जो क्यासानूर फॉरेस्ट Disease वायरस के कारण होता है। यह वायरस फैलेवी वायरस जीन्स का एक मेंबर है। इसकी वजह से इस बीमारी को Monkey Fever भी कहा जाने लगा है। बीते एक जनवरी अब Karnataka में Monkey Fever की वजह से दो लोगों की जान जाने की खबर आई है। स्वास्थ्य विभाग और परिवार कल्याण विभाग ने इसको लेकर कमर कसते हुए पच्चीस सौ सड़सठ टेस्ट किए हैं, जिसमें अड़सठ लोग Monkey Fever से पीड़ित पाए गए हैं। आपको बता दें, Monkey Fever का वायरस शरीर में पहुंचने के बाद तीन से आठ दिनों में अपना असर दिखाना शुरू कर देता है। शुरुआती लक्षणों में ठंडा लगना, बुखार आना, सिर दर्द, पेट से जुड़ी समस्याएं महसूस होती हैं। अमेरिका की Centre for Disease Control and Prevention की रिपोर्ट के मुताबिक कुछ लोगों में लो ब्लड प्रेशर, प्लेटलेट कम होना, लाल रक्त कोशिकाएं कम होने की शिकायत भी देखी जाती है। समय रहते इलाज न करने पर Monkey Fever जानलेवा भी हो सकता है। Monkey Fever की अनुमानित मृत्यु दर तीन से पाँच प्रतिशत है। फिलहाल मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो Monkey Fever का अभी कोई सटीक इलाज नहीं है। खैर, जंगल के आसपास रहने वाले लोगों के लिए सरकार द्वारा एक वैक्सीन लगाई जाती है, जिससे लोगों की इम्यूनिटी में सुधार हो सके और उन्हें क्यासानूर का वायरस संक्रमित न कर सके। फिलहाल इस बीमारी से बचने के लिए जंगल के आसपास रहने वाले लोगों में टिक्स काटने का खतरा ज़्यादा होता है। ऐसे में उन लोगों को कुछ सावधानियां बरतने की ज़रूरत है। अभी के लिए इतना ही, फिर हाजिर होंगे एक और नई खबर के साथ। तब तक के लिए देखते रहें InKhabar digital.